Good morning students, I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। जैसा कि हम चैप्टर सिक्स पढ़ रहे थे प्लांट्स around us, तो चलिए बच्चों इस चैप्टर को आज हम कंप्लीट करते हैं। ठीक है, हमको पढ़ना है plants and tree. Plants means पौधा, ट्री मीन्स पेड़, मतलब पौधा एक पेड़। चलिए आगे देखते हैं। Plants and trees are useful to us in many medicines and many other things. ठीक है, मेडिसिन्स मतलब होता है औषधि या दवाई, मेनी अदर थिंग्स मतलब कई चीज़ों में, यूजफुल मतलब उपयोगी। तो जो प्लांट्स एंड ट्रीज मतलब पौधे और पेड़ होते हैं बच्चों, वो कई तरीकों से या कई चीज़ों के लिए हमारे लिए उपयोगी होते हैं। वे मेडिसिनली मतलब औषधि रूप में भी हमारे लिए बहुत ही यूजफुल या उपयोगी होते हैं। ठीक है, we must we must not cut the trees, rather protect them from being cut. देखिए कट मीन्स काटना, प्रोटेक्ट मीन्स सुरक्षा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि हमें पेड़ों को क्या करना चाहिए, not cut मतलब नहीं काटना चाहिए, और उन्हें काटने से प्रोटेक्ट मतलब उन्हें काटने से क्या करना चाहिए, हमको उसे बचाना चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं। Trees which grow in the forest are looked after by the forest department. देखिए फॉरेस्ट मीन्स होता है वन या जंगल, है ना। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मतलब वन विभाग, फॉरेस्ट मीन्स वन या जंगल। तो फॉरेस्ट मतलब जंगलों में या वनों में उगने वाले पौधों का जो देखभाल होता है, ठीक है, कौन करता है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मतलब वन विभाग ही उनकी क्या करते हैं, देखभाल करते हैं। ठीक है, tribal people who live in the forested areas are great conservationist. ठीक है, ट्राइबल पीपल मतलब जो आदिवासी लोग होते हैं वे कहाँ रहते हैं, लिव मीन्स रहना, फॉरेस्ट मीन्स जंगल, मतलब वो वनों में ही रहते हैं। और आ, वो क्या है, आर ग्रेट कंजर्वेशनिस्ट मतलब वो महान ही संरक्षणवादी हैं। महान ही संरक्षणवादी हैं मतलब वो मतलब पौधों की क्या करते हैं, अच्छे से देखभाल करते हैं, क्योंकि वो हर चीज़ के लिए वन में उगने वाले पौधों पर ही वो डिपेंड रहते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। They depend on wild plants that grow on their own. ठीक है, जैसे मैंने अभी बताया कि वे आ, मतलब अपने हर चीज़ों के लिए वे वाइल्ड प्लांट्स जो वहाँ के जंगली पौधे होते हैं उन्हीं के ऊपर वो क्या क्या करते हैं, डिपेंड मतलब आश्रित रहते हैं। They gather wild plants for food, for Making fuel, medicine, spice, ornaments and dyes, ठीक है। तो वो आ, मतलब उस पौधों से, उन प्लांट से उनको फूड मतलब भोजन, फ्यूल मतलब ईंधन, मेडिसिन मतलब दवाई, स्पाइस मतलब मसाले, है ना, ऑर्नामेंट्स एंड डाइस, ऑर्नामेंट्स मतलब वे उन प्लांट से आभूषण भी बनाते हैं, डाइस मतलब रंग, कलर करना, तो ये सब सारी चीज़ें वो मतलब उनको वाइल्ड प्लांट से ही मिलती है या वे प्राप्त करते हैं, है ना। मतलब उन जंगल वाइल्ड प्लांट्स जो होते हैं उन्हीं पर वो अपने हर चीज़ के लिए डिपेंड रहते हैं। कौन? ट्राइबल पीपल, मतलब जो आदिवासी लोग फॉरेस्ट जंगलों में रहते हैं, ठीक है। They sell them to earn money for their livelihood. देखिए सेल मीन्स बेचना, अर्न मनी मतलब पैसा कमाना, लाइवलीहुड मतलब जीविका चलाने के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि ऑर्नामेंट्स मतलब आभूषण हो गए, है ना, फ्यूल्स मतलब लकड़ियाँ, ईंधन, फिर स्पाइस, मेडिसिन्स, मतलब ये सब चीज़ें वे क्या करते हैं, वनों से प्राप्त करते हैं, बनाते हैं और उसको सेल भी करते हैं, मतलब बेचते हैं। क्यों? क्योंकि अपनी लाइवलीहुड मतलब अपनी जीविका चलाने के लिए या पैसे कमाने के लिए वे इन सब चीज़ों का सेल भी करते हैं, बेचते भी हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Trees planted by the government, government में सरकार, मतलब सरकार द्वारा देखभाल करने या उगाए जाने वाले पौधे, ठीक है। Municipal bodies in cities and towns plant saplings and look after them. देखिए म्यूनिसिपल बॉडीज मतलब नगर निकाय, सिटी मतलब शहर, टाउन मतलब कस्बा, सैपलिंग मतलब उगाना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि जो शहरों और कस्बों में, ठीक है, सिटीज एंड टाउन, शहरों और कस्बों में जो म्यूनिसिपल बॉडीज नगर निकाय होते हैं वे क्या करते हैं, प्लांट सैपलिंग मतलब पौधे लगाते हैं या उगाते हैं और उनकी एंड लुक आफ्टर देम और उनकी क्या करते हैं, देखभाल करते हैं। They also maintain garden and parks which have trees and other plants. देखिए गार्डन मीन्स बगीचा, मेंटेन मेंटेन मीन्स होता है संभालना, park means park, tree means पेड़, अदर प्लांट्स मतलब अन्य पौधे, ठीक है। तो जो म्यूनिसिपल बॉडीज मतलब नगर निकाय होता है वह पेड़ लगाते ही हैं, प्लस वे गार्डन एंड पार्क को भी मेंटेन मतलब संभाल के बना संभाल कर रखते हैं, जिसमें वे ट्रीज पेड़ उगाते हैं, है ना, और अदर प्लांट्स बहुत सारे पौधे उगाते हैं और उसकी देखभाल करते हैं, ठीक है। In village The panchayat looks after the plants. और गांव में जो पौधे लगाते हैं, है ना, पौधे उगाते हैं, उसकी देखभाल कौन करता है? पंचायत। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। प्लांट्स we grow मतलब पौधों का बढ़ना। देखिए, we grow plants in and around our homes, मतलब देखिए होम्स मीन्स घर, प्लांट्स मीन्स पौधा। तो जो पौधे हम घरों में लगाते हैं, ठीक है, घरों में हम जिन पौधों को लगाते हैं या उगाते हैं, these are the domestic plant. वे उस प्लांट्स को क्या बोला जाता है? डोमेस्टिक मतलब घरेलू पौधा कहा जाता है, ठीक है। Plants like tulsi and neem have medicinal value. देखिए तुलसी एंड नीम सभी जानते हैं बच्चों। देखिए यहाँ पर पिक्चर भी दे दिया गया है, ये तुलसी है, ये नीम है। तो इसका क्या है? मेडिसिनल वैल्यू मतलब औषधीय महत्व है, मतलब बहुत ही ये गुणकारी है। The leaves of the tulsi plant gives relief from cough and cold. जो तुलसी की पत्तियां होती हैं बच्चों, है ना, कफ एंड कोल्ड मतलब सर्दी खांसी में उसका, उसकी चाय बनाकर या उसका काढ़ा बनाकर पीने से हमको रिलीफ मतलब थोड़ा आराम मिलता है, है ना। Neem tree purify the air. जो नीम का पेड़ होता है बच्चों, वो वायु को क्या करता है? प्यूरिफाई, साफ करता है। It leaves and bark are used to make medicine. देखिए लीव्स मीन्स पत्तियां, बार्क मीन्स छाल, और इसकी जो पत्तियां और छालें होती हैं, है ना, उसको मेडिसिन मतलब दवाई बनाने में भी यूज किया जाता है। Other such as mint, coriander and curry leaves give flavour to the food. देखिए अदर जो अदर प्लांट्स होते हैं जैसे मिंट है मतलब पुदीना, कोरिएंडर मीन्स धनिया, करी लीव्स मतलब कढ़ी पत्ता, इनको भोजन में मतलब खाने में फ्लेवर के रूप में यूज किया जाता है, उपयोग किया जाता है, ठीक है। The white flowers of the jasmine plant spread their fragrance all around. Fragrance means सुगंध, जैस्मिन मीन्स जैस्मिन या चमेली का पौधा, फूल, है ना, वे स्प्रेड मतलब फैलाना, वो अपनी सुगंध चारों तरफ फैलाती है, मतलब जो उसकी स्मेल होती है बच्चों, है ना, खुशबू होती है जैस्मिन प्लांट की फ्लावर्स की, उसकी सुगंध बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, मतलब बहुत ही अच्छी होती है, सुगंध सब तरफ फैलाती है, स्प्रेड मतलब फैलाना, है ना। Trees like mango, guava, papaya, apples give delicious fruits. देखिए मैंगो मीन्स आम, गुआवा मीन्स अमरूद, पपाया मीन्स पपीता, एप्पल मीन्स सेब, ये सभी क्या है? डिलीशियस फ्रूट्स हैं, मतलब स्वादिष्ट फल हैं, ठीक है।
तो ये हुआ हमारा प्लांट्स around us, मतलब हमारे चारों तरफ पौधे। ये चैप्टर आज हमारा कंप्लीट हुआ, ठीक है। आप लोगों का एस डब्ल्यू ये है बच्चों कि आप लोग इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करिएगा, जहाँ तक हो सके मीनिंग निकालने की कोशिश करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट चैप्टर पे मिलते हैं। Thank you.